हेलो दोस्तों दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा, अगर आपका कम्युनिटी टैब ऑप्शन आपको मिल गया है तो मैं आपको बताऊंगा आप स्टाइलिश से उसमें फ़ोटो इमेज थंबनेल कैसे अपलोड कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सब कोई तो साधारण अपलोड करता है, लेकिन आज मैं आपको कुछ डेकोरेशन टाइप में यानी कि स्टाइलिश टाइप में आपको बताऊंगा कैसे फ़ोटो आप हमारे तरह अपलोड कर सकते हैं कम्युनिटी टैब में। दोस्तों 1000 सब्सक्राइबर होने के बाद आपको कम्युनिटी टैब का ऑप्शन मिल जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको अपना यूट्यूब चैनल दिखा देता हूं, फिर उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इस तरीके से कैसे फ़ोटो आप बनाकर अपलोड कर सकते हैं। देखिए ये मेरा चैनल का एक वीडियो यहाँ पर शो कर रहा है। अब मैं इसके कम्युनिटी टैब में जाता हूँ और मैं यहाँ पर आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस तरीके से ये जो दिख रहा है आपको फ़ोटो कितना मतलब प्रोफेशनल लग रहा है, ठीक है। इस तरीके से आप भी अपलोड कर सकते हैं दोस्तों, इसको बनाकर फिर अपलोड कर देना है। तो मैं आपको फाइनली बताता हूँ, यहाँ पर आप देखिए ये दो तीन दिन पहले का फ़ोटो है, मैं इसे अपलोड किया हूँ। ओके, अब यहाँ पर देखिए एक भी कम्युनिटी टैब नहीं है। अब मैं आपको चलकर बताता हूँ कैसे आप इस तरीके से बनाकर कम्युनिटी टैब पर अपलोड कर सकते हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले आपको अपना पिक्सल ऐप ओपन कर लेना है। अगर आपके पास पिक्सल ऐप ऐप नहीं है तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर इसे डिलीट कर देता हूँ, ये बोलता है कुछ लिखने के लिए, तो मैं इसे डिलीट कर देता हूँ। ओके, अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर क्या करना है। वीडियो ध्यान से देखिए, आप भी मेरे तरह बनाना सीख जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मुझे जिस फ़ोटो का बनाना है सबसे पहले मैं एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ, ठीक है। डीएसएलआर बैकग्राउंड मैं ले लेता हूँ। तो चलिए जैसे कि मैं यहाँ पर डाउनलोड वाले ऑप्शन पे चले जाता हूँ, यहाँ पर मैं एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ। जैसे कि मुझे ये वाला बैकग्राउंड लेना है, ठीक है। मैं ज़्यादातर यही बैकग्राउंड यूज करता हूँ। दोस्तों आप four K H D free copyright Google में सर्च कीजिए, आपको ऐसा बहुत फ्री कॉपीराइट थंबनेल मिल जाएगा। ओके, तो चलिए मैं इसे जूम कर देता हूँ। मैं थोड़ा और जूम कर दूँ, मैं पूरा जूम कर दिया हूँ, थोड़ा सा और। चलिए ये मेरा पूरा जूम हो गया। अब मैं इसे लॉक कर देता हूँ। अगर लॉक नहीं करूँगा तो बनाते समय ये इधर उधर खिसक जाएगा। अब मैं आपको बताता हूँ, आपके पास तो बहुत थंबनेल होगा, तो आपको कोई भी थंबनेल यहाँ पर जो आपको लगाना है आप वही यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए मैं कोई एक थंबनेल लगा लेता हूँ। तो मैं चला जाता हूँ पिक्सल लैब पर। अब मैं चलिए इसे ही ले लेता हूँ, जो मेरे वीडियो का थंबनेल है मैं इसे ही उठा लेता हूँ। अब यहाँ पर देखिए, अब इसे थोड़ा बढ़ा देना है। यहाँ पर जाएंगे, सबसे पहले आपको रिलेटिव साइज़ पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको मिल जाएगा रिलेटिव साइज़। यहाँ पर चलना है, आपको प्लस करते रहना है, ठीक है। चलिए मैं पूरा कर दिया। अब इसके बाद दोस्तों इसको थोड़ा हम नीचे करेंगे। ये जो फोटो दिख रहा है इसको अब थोड़ा नीचे करेंगे। तो नीचे करने के लिए आपको ये तो पता ऑप्शन होगा ही, ठीक है। तो चलिए मैं इसे नीचे करता हूँ बीचों बीच में। अब मैं इसे कर देता हूँ।
चलिए दोस्तों ये थोड़ा बस बीचों बीच में हो गया। अब मैं आपको बताता हूँ एक काम और आपको और करना है। यहाँ पर देखना है थ्री डी शेप, ओके, इसे इनेबल कर देना है। फिर उसके बाद दोस्तों आपको इसे रोटेट करना है, ठीक है, जिधर चाहेंगे उधर रोटेट हो जाएगा। तो चलिए मैं इसे थोड़ा कुछ इस तरीके से मैंने किया था, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। बस ये मेरा बिल्कुल हो गया है। एक चीज़ और मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो वाइट दिख रहा है, यहाँ इतना वाइट और लास्ट में जाकर ख़त्म हो गया है। और यहाँ पर देखिए इतना वाइट और ब्लैक दिख रहा है, इसको थोड़ा फ़ोटो को ऊपर कर देना है। तो चलिए मैं इसे थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। ऊपर करने के लिए पोसी-, पोजीशन पर आएंगे और यहाँ पर इसे थोड़ा सा हम बस बीचों बीच में इसे भी करना है, इस साइड में और इस साइड में, इस साइड में और इस साइड में बराबर रहना चाहिए। अब फिर उसके बाद एक काम और रह गया है, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ दिखा दूँ। यहाँ पर कुछ लेयर जो दिख रहा है आपको, ये थोड़ा कटिंग टाइप का दिख रहा है, इसे पैक कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं टिक किया और यहाँ पर क्लिक करेंगे हम, फिर से ओके कर देंगे। ये मेरा लॉक हो गया और एक ही में कनेक्ट हो गया है। बस दोस्तों थोड़ा टाइम लेगा, फिर उसके बाद लॉक हो जाएगा। दोस्तों ये फाइनली लॉक हो चुका है। अब यहाँ पर देख सकते हैं वो हट गया है। तो दोस्तों आप इस तरीके से, आ, पिक्सल लैब में कम्युनिटी टैब जब भी आप फ़ोटो अपलोड करेंगे तो इस तरीके से बनाकर आप अपलोड कर दीजिएगा दोस्तों, बहुत अच्छा लगता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।